नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका News Store24 में। तो आज हम बात करने वाले हैं Corona Vaccine के बारे में। ना घातक साइड इफेक्ट, ना मौत से डर, सामने आया Sputnik V का लाजवाब रिपोर्ट कार्ड। तो दोस्तों, इसके बारे में पूरी जानकारी लेने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और क्लिक करें बेल आइकन पर। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। कोरोना की भयंकर महामारी को जड़ से खत्म करने के लिए पूरी दुनिया में तेजी से वैक्सीनेशन प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं। Covishield, Pfizer BioNTech, Moderna, Sinovac और कोवैक्सीन टॉप लीडिंग वैक्सीन है, जिनके टीके दुनिया भर में लोगों को दिए जा रहे हैं। वहीं अर्जेंटीना के स्वास्थ्य मंत्रालय ने रशिया द्वारा डेवलप की गई Sputnik V को दुनिया की सबसे सुरक्षित वैक्सीन माना है, जिसका इस्तेमाल देश की राजधानी ब्यूनस एयर्स में भी किया गया है। अर्जेंटीना सरकार द्वारा की गई इस प्रशंसा को Sputnik V के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर भी शेयर किया गया है। Sputnik V के ट्विटर हैंडल पर शेयर किए गए इस ट्वीट में लिखा है कि अर्जेंटीना में लगाई जा रही तमाम वैक्सीन में से स्पुतनिक सबसे ज्यादा सुरक्षित है। ब्यूनस एयर्स में Sputnik V के वैक्सीनेशन से अभी तक मौत का एक भी मामला दर्ज नहीं किया गया है। स्टडी के आधार पर यह भी बताया गया है कि Sputnik V लगाने के बाद लोगों में केवल मामूली साइड इफेक्ट्स ही नजर आए हैं। इसके पोस्ट वैक्सीनेशन में बुखार, सिरदर्द और इंजेक्शन लगने वाली जगह पर हल्का दर्द होने की शिकायत ही दर्ज की गई है। ब्यूनस एयर्स प्रातः में हुए इस शोध के मुताबिक Sputnik V लगने के बाद करीब सैंतालीस फीसद लोगों को बुखार की समस्या हुई, जबकि पैंतालीस फीसद लोगों ने सिरदर्द से जुड़ी परेशानी को महसूस किया। इसके अलावा उनतालीस पॉइंट पाँच प्रतिशत लोगों को मांसपेशियां और जोड़ों में दर्द की भी दिक्कत हुई। इंजेक्शन साइट पर छियालीस पॉइंट पाँच प्रतिशत लोगों ने दर्द होने की बात कबूली और सात पॉइंट चार फीसद लोगों ने यहां सूजन के बारे में बताया। Sputnik V समेत चीन की सिनोफार्म और एस्ट्राजेनेका की Covishield की मदद से रशिया में अब तक करीब अट्ठाईस लाख से ज्यादा लोगों को वैक्सीनेट किया जा चुका है। Sputnik V लेने वाले सिर्फ जीरो पॉइंट सात फीसद लोगों ने ही गंभीर साइड इफेक्ट होने की शिकायत दर्ज कराई है, जबकि चीनी वैक्सीन सिनोफार्म लेने वाले जीरो पॉइंट आठ लोगों ने गंभीर साइड इफेक्ट्स महसूस किए। हालांकि Covishield लेने वाले तीन पॉइंट दो फीसद लोगों ने इसे स्वीकार करा है। ESAVI की प्रत्येक जांच को यहां विश्व स्वास्थ्य संगठन और पैन अमेरिकन हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन द्वारा स्थापित श्रेणियों की एक श्रृंखला के अनुसार वर्गीकृत किया गया है। डब्ल्यू एच ओ के अंतिम निरीक्षण में भी वैक्सीन के प्रोडक्शन, क्वालिटी, क्लिनिकल स्टडीज या गंभीर साइड इफेक्ट्स को लेकर अब तक कोई साक्ष्य सामने नहीं आए हैं। रूस के Gamaleya National Centre of Epidemiology and Microbiology द्वारा विकसित कोरोना वायरस के खिलाफ Sputnik V उन पंजीकृत वैक्सीन में से है जिन्हें विश्व स्तर पर इस्तेमाल करने की मंजूरी शुरुआती दौर में ही मिल गई थी। Sputnik V एक वायरल वेक्टर वैक्सीन है जो एंटीबॉडी के साथ उत्पादन को ट्रिगर करके काम करती है, इसलिए इसके परिणाम स्वरूप शरीर में इन्फ्लेमेशन समेत हल्के फुल्के साइड इफेक्ट्स देखने को मिलते हैं। Sputnik V ब्रिटेन में विकसित हुई Oxford-AstraZeneca की वैक्सीन और बेल्जियम में बनी जेनसेन वैक्सीन की तरह ही काम करती है। ये बीमारी का जोखिम बढ़ाए बिना शरीर को वायरस के जेनेटिक कोड के खतरे की पहचान कराती है और उसे लड़ना सिखाती है। वैक्सीनेट होने के बाद शरीर विशेष रूप से कोरोना वायरस के खिलाफ एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करना शुरू कर देता है। इस वैक्सीन को 2 से 8 डिग्री सेल्सियस पर आसानी से रखा जा सकता है, जो इसके स्टोरेज और ट्रांसपोर्ट को आसान बनाता है। दूसरे वैक्सीन के विपरीत Sputnik V पहले और दूसरे डोज के लिए वैक्सीन के दो अलग अलग वर्जन का इस्तेमाल करता है। ये दोनों ही कोरोना वायरस के विशिष्ट स्पाइक को टारगेट करते हैं, लेकिन बॉडी में स्पाइक को पहुंचाने वाले वायरस को बेअसर करने के लिए अलग वेक्टर्स का इस्तेमाल करते हैं। फरवरी 2021 में प्रकाशित एक लैंसेट अध्ययन के मुताबिक भी ये वैक्सीन लगने के बाद थकान, सिरदर्द, इंजेक्शन वाली जगह पर दर्द या फिर फ्लू जैसे साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, पर अभी तक इसका कोई गंभीर मामला सामने नहीं आया है। कुछ मेडिकल स्टडीज के अनुसार लंबे समय से high blood pressure, haemorrhage, stroke और थ्रोम्बोसिस से जूझ रहे लोगों में थोड़ी बहुत समस्याएं देखने को मिली हैं, लेकिन इसका संबंध वैक्सीन से नहीं पाया गया है। तो दोस्तों, इस वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो और भविष्य में ऐसी जानकारी प्राप्त करने के लिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।